हाई फ्रेंड्स वल्कम टो अवर चैनल मेरा नमें दुर्ण पढ़ाद आज का वीडियो है इसमें एक ऐसा सोल्विशन बना है जिसमें आप सर्विस का जो आपका सेल्स का लेजर है जो भी आपने सर्विस के लिए लेजर बना है जैसे कि मैंने रिपेरेंस सर्विस का लेजर बना है तो हम लोग जो लेजर क्रिएट करते तो उसके अंदर बिल बनाना जाते अज़े अकाउन्टिंग तो उसमें उसमें पॉ प्रम परह जो जो तो आप दिखाना चाहिए तो अभी मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूं कि यह सोलुशन के से काम करता है जैसे कि यह मेरा एक सर्विस का लेजर है उसके अंदर आपको क्या रहेगा यहाँ पर एक option आएगा इस सर्विस लेजर इसको आपको यस करना होगा आप यहाँ पर देख पार हो कि मैंने उसका sales account में लिया हुआ है सर्विस भी दिया हुआ है और इसका मैं आपको print इन प्रिव्यू भी दिखा देता हुँ आप यहाँ पर देख पार हो कि यहाँ पर इसका quantity ओर rate भी आ रहा है अभी मैं आपको एक नया एंट्री करके दिखा देता हुँ इस कॉम लोग accounting invoice एंट्री करेंगे तो आप यहाँ पर देख पार हो को quantity का कॉलम आ रहा है मैं quantity और rate यहाँ पर एंट्र कर सकता हूँ बट यहाँ पर आपको जो unit होगा वो आपको manually select करना पड़ेगा जो भी आपने टेली के अंदर unit बनाया होगा वो आपको यहाँ पर select कर लेना है आप यहाँ पर देख पार हो print preview भी बर बर आ रहा है और इसका हम लोग GTR1 में report भी check कर लेते हैं आप यहाँ पर देख पार हो कि दोनों एंट्र यहाँ पर शो कर रही है और HSNS summary में यहाँ पर देख पार हो कि यह service ही दिखाए दे रहा है और unit में यहाँ पर आपको not tab टेक बला रहा है तो इस तरके से ही option काम करता है तो आप में से कोई भी इसका demo चाहता है या purchase करना चाहता है तो screen पर जो number दिखाए दे रहा है उस number पर आपको contact करना है तो दोस्तो इस वीडियो में इतने ही अगर आपको विछे लगा लाइक करे शेयर करे और आप मेरी channel पर नहीं हो तो subscribe करन नहीं वन्दमातर